हमारे सेशन कंप्यूटर में आज हम बात करेंगे इंट्रानेट की। हम आपको बताएंगे क्या है इंट्रानेट, कैसे इंटरनेट से अलग है इंट्रानेट। हम आपको बता दें, हमारा ये सेशन आपको मदद करेगा आगामी परीक्षा Haryanapolice, ग्राम सचिव, पटवारी, क्योंकि एचएसएससी के एग्ज़ाम में आठ से दस क्वेश्चन कंप्यूटर के आते हैं। उनमें कुछ क्वेश्चन लैंग्वेज से रिलेटेड आते हैं, जिसमें C C plus, Java, Python, इसके अलावा बेसिक कंप्यूटर से आते हैं। तो हम आपको पहले स्टार्ट कराएंगे बेसिक कंप्यूटर से, फिर हम आपको कराएंगे Python, C C plus, Java से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपको मदद करेंगे। और उसी श्रृंखला में आज बताते हैं हम आपको इंट्रानेट क्या है और कैसे एचएसएससी ने एग्जाम में क्वेश्चन पूछा था। हम आपको बता दें, इंट्रानेट एक सिक्योर और प्राइवेट नेटवर्क होता है जो कि इंटरनेट प्रोटोकॉल का उपयोग करके एक ऑर्गेनाइजेशन के बीच डाटा को शेयर करने का काम करता है। इंट्रानेट का इस्तेमाल बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशन में प्राइवेट डाटा को शेयर करने के लिए होता है। बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशन अपने स्टाफ के बीच प्राइवेट डाटा को शेयर करने के लिए इंट्रानेट का इस्तेमाल करते हैं। यानी इंट्रानेट एक प्राइवेट नेटवर्क है जो कि एक स्थान से दूसरे स्थान यानी एक पर्सनल डाटा को शेयर करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन अक्सर यूज़ करते हैं इंटरनेट। वहीं अगर हम बात करें इंटरनेट की, तो इंटरनेट एक पब्लिक नेटवर्क है। हम आपको बता दें, इंटरनेट और इंट्रानेट दोनों नाम लगभग मिलते जुलते हैं और इसलिए अधिकांश लोग इन दोनों नामों को एक समझकर कंफ्यूज हो जाते हैं, जबकि दोनों एक नहीं है। इंटरनेट एक पब्लिक नेटवर्क होता है जो कि दुनिया के सभी कंप्यूटर को कनेक्ट करने का काम करता है और दुनिया में कहीं भी डाटा शेयर करने की फैसिलिटी प्रोवाइड कराता है, जबकि इंट्रानेट एक सॉफ्टवेयर होता है जिसका उपयोग एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर डाटा शेयर करने के लिए होता है। यानी इंटरनेट एक पब्लिक नेटवर्क है, वहीं इंट्रानेट एक प्राइवेट नेटवर्क है। और इंट्रानेट प्राइवेट मतलब कि पर्सनल लोगों के पास डाटा शेयर करने के काम आता है और इंटरनेट आप कहीं भी डाटा शेयर कर सकते हो। हमारे आज के सेशन में इतना ही। कैसा लगा हमारा सेशन लिखिए कमेंट बॉक्स में। कमेंट बॉक्स आपके लिए ओपन है। Thank you.